दोस्तों नमस्कार, मैं आपके बीच में पुनः एक बार अलबेला सर एक नई जानकारी के बीच में, एक पूर्णतः सटीक आंकड़ों के साथ में आपके बीच में। कहीं पर भी आंकड़े हैं वो आपको गलत सलत मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर जो आंकड़े मिलेंगे वो एकदम सटीक वे जो पेपर से मिलान किए हुए आंकड़े मिलेंगे। दोस्तों इन्हीं आंकड़ों के साथ में अपनी परीक्षा के पास होने के आंकड़ों तक पहुँचते हैं हम और किस तरीके से हम सक्सेस होते हैं। दोस्तों भले ही रीट आगे चली गई हो, लेकिन रीट एक दिन आएगी, उसी तरीके से आएगी जिस तरीके से कोई अजनबी आपकी ज़िंदगी में आता है और वो हज़ारों प्रकार की खुशियाँ दे करके चला जाता है। लेकिन दोस्तों ये खुशियाँ तभी मिलेगी जब आप सटीक आंकड़े और ऑथेंटिक जानकारी के साथ में आप अध्ययन को जारी रखोगे। दोस्तों ये जो वीडियो है वो एसएसटी, रीट लेवल फर्स्ट और साइंस तीनों के लिए कॉमन है। दोस्तों यहाँ पर देखना, मैं बात करने जा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर जो एसएसटी में जो इस टॉपिक से संबंधित जो टॉपिक लगा हुआ है वह संसाधन एसएसटी और लीट लेवल फर्स्ट में, और जो साइंस में जो पूछा जाता है वो पर्यावरणीय में बायोलॉजी से संबंधित टॉपिक में पूछा जाता है। दोस्तों आज मैं आपके बीच में जिस संसाधन रिसोर्स की बात कर रहा हूँ वो है जलीय संसाधन। दोस्तों पृथ्वी पर जो जलीय संसाधन है उसका वितरण का पाई आलेख आपके बीच में दिखाई दे रहा है, इस स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। दोस्तों ये पाई आरेख या वृत्त आरेख है जिसके माध्यम से मैं पृथ्वी पर उपस्थित जलीय संसाधन की मात्रा को प्रतिशत के रूप में आपके सामने पेश करने जा रहा हूं। दोस्तों ये आंकड़े बहुत इंपॉर्टेंट रूप से ध्यान रखना, क्योंकि हमारी जो पृथ्वी है वो एक जलीय ग्रह है जिसका तीन चौथाई भाग हमें पता है कि किससे ढका हुआ है, जल से ढका हुआ है। तीन चौथाई भाग किससे ढका हुआ है? तीन चौथाई भाग जल से, इसलिए पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं, ब्लू प्लानेट कहते हैं। दोस्तों जो अधिकांश जल है वो खारा है, समुद्रों में पड़ा हुआ है। कितना पड़ा हुआ है समुद्रों में, ये इस पाई आरेख के माध्यम से आपको आराम से समझ में आएगा। लेकिन कुछ हिस्सा है वही जल है वो उपयोगी है, जो मानव के लिए उपयोगी है, जो पीने योग्य है या स्वच्छ जल है। दोस्तों इस पर हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में, आप आराम से देखना। पहले इस पाई आरेख को आप देख लो आराम से कि ये किस पाई आरेख या वृत्त आलेख किस तरीके से बनाया हुआ देखना। दोस्तों इसमें जो मेन पॉइंट है वो ये है कि जो भाग, जो जितना भी जल पृथ्वी पर स्थित है, पृथ्वी ग्रह पर, उसका सत्तानवे पॉइंट पाँच फीसदी जल है वो समुद्रों में पड़ा हुआ है। निश्चित रूप से ये क्या है, लवणीय है। लवण कैसा होता है? खारा, तो खारा है, पीने योग्य नहीं है। तो दोस्तों कितना जल है, कितने प्रतिशत जल है वो पीने योग्य नहीं है या मानव उपयोगी नहीं है। तो दोस्तों लेकिन ध्यान देना, ये जलीय चक्कर को चलाने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रूप से होता है। जलीय चक्कर की बात भी हम आगे करेंगे दोस्तों, पर्यावरण और एसएसटी में बहुत इंपॉर्टेंट रूप से लगा हुआ है जलीय चक्कर। लेकिन जलीय चक्कर को चलाने में इस जल की महत्वपूर्ण भूमिका होती है दोस्तों। ये भी उपयोगी है, लेकिन ये पीने योग्य नहीं है, ये खारा है। अब दोस्तों अगली बात करते हैं कि जी अब स्वच्छ जल कितना है, क्योंकि लवणीय है, लवणीय मतलब विलयशील है, लवण अनेक प्रकार के विलयशील है, इस कारण से ये खारा हो गया है। लेकिन दोस्तों अब यदि आपसे पूछ दिया जाए कि पृथ्वी पर कुल कितना जल स्वच्छ है, मतलब स्वच्छ जल मतलब पीने योग्य जल है, तो पीने योग्य जल की बात आएगी तो दोस्तों आपको उत्तर करना है स्वच्छ जल कितना है, दो पॉइंट पाँच फीसदी जल स्वच्छ है, जिसका उपयोग मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कर सकता है या पीने के लिए अपनी सम जितनी भी क्रियाएं हैं उनको सुचारू करने के लिए कर सकता है। जैसे पीने योग्य जल की बात आएगी तो आपको उत्तर देना है दो पॉइंट पाँच फीसदी। अस्वच्छ जल की बात आएगी तो सत्तानवे पॉइंट पाँच फीसदी। दोस्तों उत्तर आराम से समझ में आ जाना चाहिए आपको, जैसी भी बात हो अलग से बात करेंगे। अब दोस्तों यदि इस दो पॉइंट पाँच फीसदी जल में ही बात करें तो ये जो एक पॉइंट नौ सात फीसदी जल है वो तो बर्फाचित या ग्लेशियर में है, पहाड़ों पर बर्फ के रूप में जमा हुआ है, हिमखंडों के रूप में है। और ये जो जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत जल है वो तालाब, नदा, नदियों एवं मृदा की नमी और वातावरण की नमी या मृदा में की नमी या वातावरण की नमी के अंदर मौजूद है। जीरो पॉइंट जीरो तीन फीसदी इंपॉर्टेंट रूप से दोस्तों ध्यान रखना है। अब ध्यान देना, जो जल शेष बचता है इसमें से दो पॉइंट पाँच फीसदी में से जीरो पॉइंट जीरो पाँच फीसदी वो हमारे भूमिगत संसाधनों के रूप में उपलब्ध है। दोस्तों इसीलिए तो ये कहा जाता है कि भूजल का उपयोग क्या करना है, बहुत कम से कम करना है, क्योंकि यदि हमारा भूमजल है जो नीचे पृथ्वी के तल में दबा हुआ है वो केवल जीरो पॉइंट जीरो पाँच फ़ीसदी है, इसलिए आपको पता हो तो अनेक स्थानों को डायरेक्ट जोन घोषित करवाया जाता है सरकार के द्वारा और उनके अंदर ट्यूबवेल और कुएँ खोदने को पूर्णतः प्रतिबंधित करवाया जाता है। तो दोस्तों, किस तरीके से हमारे इस प्लानेट पर या इस ग्रह पर या इस जलीय ग्रह पर इतना जल होने के बावजूद भी, क्योंकि अधिकांश भाग जल से घिरा हुआ दिखाई देता है ऊपर से देखते हैं, लेकिन कितना जल मानव के लिए स्वच्छ जल के रूप में उपलब्ध है, बहुत चिंता का विषय है दोस्तों। आज अनेक प्रकार की चिंता का विषय है, इसलिए हमें क्या बचाना है, पानी बचाना है, बिजली बचाना है और सबको बढ़ाना है। दोस्तों, पानी हमारे लिए कितना उपयोगी है, कितनी अच्छी तरीके से हमें याद होना चाहिए। तो जल ही जीवन है। इस महत्वाकांक्षा के साथ में मैं अपना आज का वीडियो पूर्ण करता हूँ। दोस्तों, अगले वीडियो में आपके पास में अधिक ऑथेंटिक और अधिक सटीक सटीक और अधिक विश्वसनीय आंकड़ों के साथ में जानकारी लेकर के उपस्थित होऊंगा। जो भी टॉपिक आता है इस चैनल के माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से, apni kalam apni awaz के माध्यम से, वो आपके लिए निश्चित रूप से रीट के लिए बहुत उपयोगी होगा, बहुत ही उपयोगी होगा दोस्तों। आपके लिए अन्य भर्ती परीक्षाओं के लिए हो या नहीं हो, लेकिन रीट के लिए आपके लिए रामबाण साबित होगा। दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। आपके बीच में ऐसे ही उपस्थित होते रहेंगे। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप, आंकड़ों के रूप में ध्यान रखना।